नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी यूटूब चैनल कवर्मेंट चाप परफिशन पर दोस्तों आज है वेडिनेस डी और आज का जो हमारा स्टेडी प्लान जो हमने यूपी टॉपलेसी वीडियो ग्राम पे चाहर अधिकारी के लिए अपलोड कर रखा है तो उस टाइम टेबल के अगर्डिंग आज का जो हमारा टॉपिक है वह होगा भूगोल और इसमें भाग दो हम डिसकस करेंगे तो हम भाग दो डिसकस करेंगे ठीक है दोस्तों तो पहला भाग अपलोड कर दिया गया है और दोस्तों इसकी में प्लेलिस्ट भी आपको बना रही है और इसी तरह से भागतीन भागचार और कंटिन्यू ये स्रीत जारी रहेगी ताकि आपको जो आने वाले एक्जाम है यूपी ट्रपलसी के जितने भी एक्जाम होने वाले हैं सबका सेलेबिस में जीस तो आना ही आना रहता है तो यह सारे एक्जाम के लिए बहुत ह important है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमरा GK session दोस्तों आज का पहला question यहाँ पर निकल करा रहा है वो है पश्चिम बंगाल की सिमाएं कितने दोसों के साथ लगती हैं तो यह भी काफी important question है दोस्तों और यहाँ पर मैं ऐसे ही question collect करता हूँ जो कई बार exams में पूछे गए हैं तो दोस्तों जो पश्चिम बंगाल की जो सिमाएं हैं यह तीन देसों से तीन देसों के साथ लगती है यानिकि option number 4 यहाँ पर हमारा सही answer हो जाता है आंद प्रदेश और तमिल नाड़ के तटीव भुभाग को कहते हैं यानिकि आंद प्रदेश और तमिल नाड़ के तटीव भुभाग को क्या कहते हैं तो आंद प्रदेश और तमिल नाड़ के तटीव भुभाग को कोरो मंडल कहते हैं यानिकि option number 4 यहाँ पर हमारा सही हो ठीक है तो आंध्प्रदेश और तमिलाद के तटीव भवाग को कोरो मंदल तट कहते हैं जबकि पस्ची में केरल के तट को मालाबार तट कहते हैं जो केरल का तट होता उसको हम क्या बोलते हैं तो केरल की तट को हम बोलते हैं मालाबार तट याणि कि Option No.3 आपका यहाँ पर स पर निम्म मेंसे कौन सा राजी Seven sisters का सदर से हैं तो इसमें जो Seven sister का सदर से राजी है वो है त्रिपुरा यानि कि आपका यहां पर सही हो जाता है तो दोस्वों पूर्बुत्तर भारत के साथ प्रमुख राज्यों को Seven sisters भी कहा जाता है तो 7 sisters किसे का जाता है जो पूरबुतर के साथ प्रुमुख राज हैं उनको 7 sisters भी का जाता है और इन राजों के जो नाम है तो वो है अनुराचल प्रदीस, नागालेंड, मडिपूर, मिजूरं, तृपूरा, मेघाले और असम तो यहां बाद तृपूरा आपका सही आंसर हो ЕА, intest zu upon anasher sell? जवाहration noodle किस colony सुराज में इस्थितół है? तो जोच जवाहlection channel नहीं वांस gaining स्थित değil तो भारत की सड़क मारुकी सुरुआहर सुरंग दो जभारुवर्ट कर सुर्ण ही ठीक है वर्तमान में रोहतांग सुरंग भारत की सबसे लंबी सुरंग है दोस्व अभी सायर भारत की कोई दूसरी लंबी सुरंग आगई यह अभी मैं अपडेट नहीं कर पाया हूँ आपको अपडेट करके पता दूँगा ठीक है तो यहाँ पर इस कुश्चन के में इस थे तो वो है जम्मो और कश्मी यानि कि आपका यहाँ पर सही आंसर हुजाता था नेक्स्ट कोशिन की तरब बढ़ते हैं तो नेक्स्ट कोशिन हमारा है निम्न भारती राजियों में किस राज्य की कोई समूद्री सीमा नहीं है तो यह भी इंपॉर्डेंट कोशन ह तो यहाँ पर आपका केरल राज में इते है यानि कि option number 3 आपका यहाँ पर सही answer हो जाता है तो सबरी माला केरल के पथनाम ठिटा कौन सा पथनाम ठिटा जिले में अवस्थित है तो यह किस जिले में सबरी माला जो है केरल में इस्थित है और केरल के किस जिले में इस्थित है पथनाम ठिक्टा जिले में अवस्थी थे, सबरी माला अथपन देव के मंदिर के लिए प्रिशिद्ध है, तो सबरी माला जो है, किस देव के लिए प्रिशिद्ध है, तो ये अथपन देव के मंदिर के लिए प्रिशिद्ध है, नेक्स्ट हमारे हैं पर question number 8 है, संग राज छेत्र, पुदुचेरी की सीम नहीं है यह आपका यहाँ पर question निकल कर आ जाता है तो आपका यहाँ पर जो answer हो जाएगा वो हो जाएगा करनाटक यानि कि option number 2 सही हो जाएगा करनाटक के साथ नहीं लगती है इसकी सिमा बाकी सब के साथ इसकी सिमा जो है वो लगती है ठीक है तो जो पुर्चेरी है ये केंसासे प्रदेश की जो सीमा है इसके माहे छेतर के द्वारा केरल से पुर्चेरी ओम कराईकल छेतर द्वारा तमिलाण से ओम यमन छेतर के द्वारा आंध प्रदेश से लगी हुई है अता इसके किसी भी जिले की सीमा उसके किसी भी अन जिले की सीमा से नहीं लगती है नेक्स्ट कुश्चन यहाँ पार है नंदा देवी चोटी किस राज में इस्थित है तो दूसर जो नंदा देवी चोटी है काफी फेमेस चोटी है और ये उत्रा खंड में इस्थित है उत्रा खंड में ही नंदा देवी चोटी इस्थित है नेक्स्ट कुश्चन आपका है कुश्चन नंबर 10 माउंट एवरेस्ट पर चड़ने वाली प्रथम छिन अंग वाली महिला कौन थी तो 200 माउंट एवरेस्ट पर चड़ने वाली करनाटक स्थित जोग प्रपात किस नदी पर इस्थित है। तो यह कावेरी नदी पर इस्थित है। हम बोलते हैं लिमनो लॉजी यानि कि option number 2 आपका यहाँ पर सही answer हो जाता है तो जीलों का अध्यान कहलाता है वे क्या लिमन लॉजी तो लिमनो लॉजी को सरुविज्ञान भी कहा जाता है इसके अंतरगत जीलो तालाबो नदियों और नभ भूमियों का अध्यान किया जाता ह नेक्स्ट कोश्चन देते हैं यानिकी कोश्चन नमबर 13 तो यह है निम्न में बिसंपद का पता लगाईए इनमें से आपको बिसंपद का पता लगाना है तो बिसंपद इसमें से कौन हो जाएगा तो यह हो जाएगा बालसोन यानिकी ओप्सन नमबर 13 आपका सही हो जाएगा तेकि डेल्टा चाप जील यो विसरपण का सम्मध मैदानी भाग से है जबकि जो बालसोन है इसका सम्मध मरुस्थली छेतर से है तो इसलिए यहाँ है कि इसमें विसंपध हो जाएगा नेक्स्ट यहाँ पर कुश्चन है कुश्चन नमबर 14 निम्ल में किस राज को यूनिस्को की विस्विरासत की सूची में सामिल किया गया है तो जो यूनिस्को की विस्विरासत सूची है तो जो निम्ल की तहां पर स्थान दिये गये हैं तो उन में से जो सुन्दरबन नेशन इस सूची में केवला देव राश्टी पार्क कांजी रंगा राश्टी पार्क और मानस वन जियू अभ्हहरंड को नंदा देवी राश्टी अभ्हहरंड को 1988 में समलित किया गया है इसक्षिन नमबर 15 जोजीला दर्रा जोडता है यह आपका स्रीनगर और लेह को जोडता है यानि कि अप्सन नमबर 4 आपका सही हो जाएगा ठीक है तो जम्मू और कसमीर में अवस्थित जो जोजीला दर्रा है यह जम्मू और कस्मीर में इस्तित है और यह स्रीनिगर और लेह को जोड़ता है next question है कि question number 16 कुल्लू घाटी किसके बीच इस्तित है तो यह जो कुल्लू घाटी है यह धोलाधार और पीर-पंजाल के बीच इस्तित है या धौला धार और पीर पंजाल परबरसियू की मत हिस्तित है कुलू घाटी हिमाले प्रदेश की कुलू घाटी हिमांचल प्रदेश की कुलू जिले में ब्यास नदी के सारे विस्तरत है तो यह जो कुलू घाटी है यह हिमांचल प्रदेश में है और जो कुल्लू जिली में जो ब्यास नदी है उसके सारी अवस्थित है ठीक है, next question हमारा है, question number 17 हिमाचल प्रदीश में इससी दर्रा है ये भी important question है और exam में बहुत बार repeat हुआ है तो हिमाचल प्रदीश में जो दर्रा है वो है सिपकिला यानि कि option number यहाँ पर आपका देखिए सिपकिल्स लिग गया है आप इसको सिपकिला कर लीजिए, ठीक है तो option number 1 आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, सिपकिला तो हिमाचल प्रदीश जो सिपकिला है या एक प्रमुख परवती दर्रा है जो भारत चीन सीमा के पास अवस्थित है भारत में सतलन नजी इसी दर्रे के साहरे प्रवेश करती है नेक्स्ट कुश्चन है, कुश्चन नमर 18 पाल घाट निम्नमी से किस राज्यों को जोडता है तो जो पाल घाट है, यह केरल और तमिल नाड को जोडता है तो यह भी important है, तो जो सागर माथा कहते हैं तो वो कहते हैं Mount Everest को यानि कि option number 1 आप कहां पर सही हो जाएगा Mount Everest को सागर माथा भी कहते हैं तो देखे हिमाले परबस रंकला की Mount Everest चोटी को नेपाल में सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है ठीक है, 8848 मीटर कि उचाई वाली या चोटी बिस्व की सबसे उजी चोटी है Next question है, question number 20 हिमाले की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है तो ये भी काफी important question है तो हिमाले की जो सबसे पूर्वी चोटी है वो है नमचा बरवा यानि कि option number आपका चोथा यहाँ पर सही हो जाएगा उचाई है, यह 7756 मिटर 7756 मिटर इसकी कौल जो उचाई है और ये हिमाले की सबसे पूर्वी चोटी यही है तो दोस्तों ये थे आज के भूगोल part 2 के कुछ important questions जो की पिछले exams में repeat हुए है तो इसी तरह से ये भाग चलता रहेगा और आप चानते हैं कि study plan के recording हमारे सारे वीडियोज अप्लोड किये जा रहे है तो बस आप हमारे साथ बने रहे है और अपने दोस्तों के साथ दोस्तों को इसमें जोडते रहे है ताकि वो भी हमारे इन वीडियोज को benefit ले सके और दोस्तों मैं आपसे एक request भी करता हूँ कि हमारे इन वीडियोज को दोस्तों के साथ share भी करी ताकि हमें भी थोड़ा सा confidence मिल सके तो दोस्तों मिलते हैं इसी स्रीज के नए वीडियोज के साथ तब तक के लिए thanks for watching